आज़ी जो पूद्ध शेटान रजीम बिसमिल्लाह रौख्मान रहीम असलाम लेकूम दोस्तों मैं हूं मुष्ण दवा और आप लोग देख रहे हैं दोस्तों हमारी आज की जो वीडियो है वो CS5403 डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की जो हमारी असाइनमेंट नमबर 3 आयोई है उस हवाले से है दोस्तों आज की एसाइनमेंट शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि मैंने एक नया YouTube चैनल 24R7 टीचर्व ऑनलाइन शुरू किया है जिसके उपर मेरे अपने काफी सारे सब्जेक्ट के लेक्चर्व अवेलिबल हैं जो आपके मुश्किल सब्जेक्ट हैं जैसे CF101 है, CF201 है, MGT101 है, MGT201 है, HTML है, Java है, C++ है और बहुत सारे लेक्चर्व अवेलिबल है तो आप उस चैनल 24R7 टीचर्व ऑनलाइन पर जाएए, और वहाँ पर जो लेक्चर्व अवेलिबल हैं, ना फिरफ खुद फाइड़ आउट हैं, बलके आप अपने दोस्तों को भी शेयर करें, ताके उनको भी फाइदा हो दोस्तों, बढ़ते हैं आज की असाइनमेंट की तरफ और देखते हैं सबसे पहले कि इस असाइनमेंट की हमारी रिक्वाइरमेंट्स क्या हैं दोस्तों, इस असाइनमेंट की रिक्वाइरमेंट्स देखने के लिए हम इसकी जो फाइल है वो ओपन कर लेते हैं दोस्तो हम SQL Server की यह assignment करने के लिए सबसे पहले जो है SQL Server आप अपने system पे install कर लेंगे अगर आपको SQL Server की installation में issue आ रहा है तो आप मेरी एक video SQL Server की installation के हवाले से भी आई हुई है तो आप मेरे channel के उपर इस video को search करके इस video से भी फाइदा उठा सकते हैं कि how to install SQL Server 2005 और साथ ही आपको यह भी बताता चलू कि SQL Server 2005 इंस्टॉल करने के लिए आपके पास जो है Windows 7 का होना ज़रूरी है और Windows 7 भी जो है आपके पास 32-bit हो तो फिर ही आपका जो है वो SQL Server 2005 इंस्टॉल होगा तो दोस्तों हम अपनी assignment को भी open कर लेते हैं साथ ही ताक कि अगर हमारी कोई चीव कॉपी करने वाली है तो वह हम वहां से कॉपी करते रहेंगे और उसके साथ ही जो है मैं SQL Server 2005 साथ चला देता हूं यह देखें यह उसका आइकन खड़ा है SQL Server का इसके उपर मैंने डबल क्लिक किया डबल क्लिक करने के बाद देखें यह आ गया connect to server connect to server में जो है आँके पास दो मॉड है एक SQL Server authentication है और second one is the windows authentication तो हमने जो है अगर आपने installation के time पे जो है अगर FA का password set किया है तो देन यू विल यूज दा SQL Server authentication मॉड और अगर आपने ऐसे का password नहीं लगाया तो फिर आप Windows authentication के फिर यह भी कर सकते हैं तो मैंने SQL Server authentication पे क्लिक किया और FA उपर login में डाला और नीचे FA का password क्यूंकि at the time of installation SQL Server 2005 मैंने यह password सेट किया था तो उसके बाद connect पे क्लिक कर देंगे तो उससे क्या होगा आपका जो SQL Server है वो connect हो जाएगा जब यह आपके सभमने FA screen आ जाए तो आपने जो है फिर new query के उपर क्लिक करना है new query पर जब आप double क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक FA query open हो जाएगी अब आपने जितनी भी queries यहां पर लिखनी है वो इस query वाले form के उपर लिखनी है और फिर एक एक query जो है मैं लिखता भी जाओंगा और साथ के साथ आपको वो test करके भी दिखाता जाओंगा और उसके results भी दिखाता चला जाओंगा तो हम सबसे पहले जो है अपना एक database create करेंगे उसके लिए हम लोग लिखते हैं जी create create database और database के आगे आगे आपने अपना student का ID लिखना है जैसे हमें teacher ने जो है recommend किया हुआ है तो मैं यहां पर एक जो है ID लिख लेता हूं for example मैं अपना ही ID लिख लेता हूं mc10404303 मैंने अपना ID लिखने के बाद जो है हम इस line को select करेंगे और यह देखें यह आपको execute का button एक नजर आ रहा है आप execute के button पर click करेंगे तो execute के button पर जैसे ही हम click करेंगे तो नीचे जहां पर आपके notification आते हैं यहां पर पर आपको लिखा हुआएगा query executed successfully और यहां पर command completed successfully का भी message आ जाएगा जब आपको यह message आएगा तो it means के हमारी query है वो run हो चुकी है और उससे जो है अब हम अपनी output चेक कर सकते हैं अब यह जो हमारी first line थी इससे हमारी एक database create हो गई जब आपके database create हो जाए तो आपने क्या करना है यहां पर देखें मेरा जो है मास्टर लिखा हुआ है तो यहां पर आपने जाना है तो आपके बाद आपने इस चीज़ कर लेना है screenshot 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 लेने के लिए वही आपका जो टूल जो भी आप यूज़ करते हैं या print screen के फिर यह आपने screenshot लेना है जैसे मैंने print screen के button पर click किया उसके बाद word की आपने file open कर लेनी है word की file यह हमने एक new file open कर ली और यहां पर यह image जो है यह आपने paste कर देना है उसके बाद आपने फिर second query लिखनी है second query जो है वो हमारी एक table से related है हम एक table create करेंगे उसके लिए आप लिखेंगे सबसे पहले वही create और create के बाद लिखेंगे table table और उसके बाद आप लिखेंगे उस table का नाम फार एक्वेंपल हम जो है table का नाम फास्ट जो है वो हमारा customer का टेबल बना रहे हैं customer उसके बाद फिर आप उसके डालेंगे bracket parentheses डाली हमने अब इन parentheses के अंदर आपने जो है अपना वो पूरे के पूरे जितने भी उसके attribute है customer के वो आपने सारे यहां पे लिखने हैं तो हम जो है सबसे पहले customer का ID है तो मैं C ID डाल दिया के customer का ID और वारचार और उसकी जो value है वो मैं 100 डाल रहा हूं यह डालने के बाद आप लगाएंगे एक कॉमा और सबसे पहले इसको जो है हमने primary key भी set करनी है तो तो P R I M A R Y primary key और उसके बाद bracket के अंदर जो है आपने वही जो आपने fee ID लगाया है इसी को copy करके यहां पे मैं paste कर देता हूं ताके हमारा यही जो attribute है वो primary key होगा और primary key का आपको पता है कि एक ऐसी unique ID जिससे आप रिकॉर्ड जो है retrieve कर सके तो इसके अंदर जो है वो हमारी customer ID बन जाएगी उसके बाद आपने customer का name लेना है तो मैं fee name के इससे हमारा customer name होगा वारचार लिखा और उसको हमने hundred values दीन के वो हमारी hundred तक store करेगा कौमा लगाया उसके बाद हमारा customer का address आईगा सी address customer का address इसकी भी मैं वार्चार लिख रहा हूँ और इसको भी मैं hundred value देके कॉमा लगा दिया इसके हमारा customer का address जो है वो save होगा उसके बाद customer मुबाइल है तो customer का मुबाइल नमबर आ गया उसको भी मैं वार्चार भी दे सकते हो, आप इंट भी दे सारी में इसलिए यूजे twice कर रांων क्योंके हमारे झोय के साथ पर जैसे हमारे पर ऑफ उसके आरे हैं तो मैं सारी के साथ ही वारचार लगा रहा हूं क्योंकि इस सकते हो तो कस्टमर मुबाइल आ गया कस्टमर मुबाइल हमने लिखा वारचार इसकी डेटर टाइप डाली और इसको भी मैंने जो है वो हंड्रेड कर दिया कि इसके अंदर हंड्रेड यह 50 यह जो भी आपने एंटर करना है वो एंटर कर दिये उसके बाद यहां पे हमारे पा कर दी और कॉमल गा दिया तो इस तरीके से जो है हमारा फस्ट टेबल के जितने भी एट्रिब्यूट है वो कंप्लीट हो जाते हैं जब आपके टेबल के एट्रिब्यूट कंप्लीट हो जाएंगे आपने उस क्यूरी को स्लेक्ट करना है स्लेक्ट करने के बाद उसको करना ह चाते हैं इसके columns को देखना चाते हैं तो आप यहां पर लिखेंगे select select steric from और table का नाम कि हमें उस customer वाले table से सारे column select करके दो जितने भी हैं तो आपने इस query को select किया execute किया तो देखें यहां पर हमारे पास नीचे customer ID customer name customer address customer mobile number और customer mail आ गया है तो मैं आपको यह recommend करूंगा कि जब भी आप कोई table create करें तो उसके साथ ही आप उसके जितने भी attributes हैं उनको select के वरी चेक करके देख लें कि वो आपका table create हुआ है और उसके अंदर वो specific column आ रहे हैं जो आपने बनाए हैं तो यह हमारा एक table हो गया उसके बाद हम दूफरा टेबल बनाते हैं दूफरे टेबल बनाने के लिए मैं इसी उपर वाले table को copy करके नीचे paste कर लेता हूं और उसके अंदर कुछ चेंजिव required होंगी वो ही कर लेंगे यहां पर देखें create table यह हमें चाहिए अब customer की बज़ए हमने table create करना है manager का उसके अंदर देखें हमें manager की id चाहिए तो हम फी की बज़ए m कर देते हैं manager id वार 400 primary की यहां फी id लिखा हूँ है customer id यहां पर भी मैं m id मकलब manager id कर देता हूं उसके बाद manager का name है और address है तो हम यह दो column delete कर देते हैं उसके बाद c name है c name को हम m name कर देते है manager name war 4100 उसके बाद manager का address है तो m address manager address war 4 और 100 कर दिया तो यह भी हमारा table मुकमल हो गया इसके साथ मैं वो select वाली command भी लगा लेता हूं ताकि हमारा साथ ही वो display भी हो जाए पर यहां पे देखें मैंने फिरस इसी table ko select किया और execute किया तो यहां पे देखें सब से पहले हम इस table को create table manager इसको execute करते हैं और यहां पे कह रहा है there is an already object और यहां पर manager select React from manager कर देते हैं और इसको execute करते हैं तो यहां पर देखें manager id, manager name और manager address हमारे पास जो है वो आ गया है यह हमारा second table हो गया उसके बाद हम third table create करते हैं third table जो है हमारा failman का है तो हम ऊपर वाले ही जो table है उसको copy कर लेते हैं और नीचे paste कर लेते हैं और उसके बाद इसके अंदर जो चेंजिव रिक्वाइड है वो हम खुद से कर लेते हैं तो यहां पर यह देखें हमारे पर failman है तो हम failman failman उसके बाद देखें यहां पर manager id है तो मैं f साथ लगा देता हूँ कि failman id वारचार primary key और यहां पर भी f लगा दिया failman id हमारी जो है वो primary key होगी उसके बाद हमारे पर failman का name है हम failman का name लिखा वारचार और 100 कमा लगा के फिर नीचे आ गए फिर हमारे पर failman का mobile है तो हम failman का यहां पर failman और address की बज़ाए जो है वो mobile कर देते हैं उसके हमारा जो attribute है वो mobile है वारचार 100 किया इसी तरह हमारे यह प्रेंटिव close हो गए फिर semicolon और उसके बाद यह हमारा select वाली command आ गई और इसके अंदर हमने failman को select कर लिया इसके बाद हम इस पूरी query को select करेंगे execute करेंगे तो यहाँ पर देखें failman ID, failman name, failman mobile आ गया तो इस तरीके से हमारा यह तीसरा table भी complete हो गया उसके बाद हमारा अगला table है orders का, orders वाले table को इसी उपर वाले table को मैं copy करता हूँ नीचे जो है paste कर लेता हूँ यहाँ पे orderf orders के नाम का जो है हमारा एक table बन गया उसके बाद हम सबसे पहले उसके अंदर order ID होगा order ID के लिए हम o ID लिख दिया, war jar primary key में भी हम o ID लिख देते हैं ताक के हमारी यह primary key बन जाए उसके बाद order ID के बाद जो है हमारे पास है order status तो हम यहाँ पे जो है o डालते है f t a t u f order status आगे मैंने war jar डाला और 100 डाल दिया उसके बाद फिर हमारे पास है order date order date डालने के लिए भी हम o date डाल रिया हमने o date war jar और 100 उसके बाद दोस्तों हमारे पास इसी order वाले टेबल के अंदर तीन और attribute है जो हमारे किसी और टेबल के attribute है मतलब उसके as a primary key यूज़ होते हैं लेकिन orders वाले टेबल के अंदर आके वो वाले attribute उसके foreign key बन जाते हैं अगर आपको primary key और foreign key का सही से पता है तो फिर आप इसको असानी से समझ सकते हैं तो उसके लिए हमने जो है हमारे पास एक customer ID था ठीक है जिसको हमने C ID दिया था और हमने इसके साथ लिखा चाँ वार चार और उसके साथ ही हम लोगों ने उसकी जो है values डाली थी 100 क्योंकि हमारा ये वाला attribute customer वाले टेबल के अंदर तो हमारा है primary key लेकिन यहां पर जो है वो as a foreign key यूज़ हो रहा है तो हम सब से पहले उसको वैसे ही attribute लेखेंगे और उसके बाद फिर इसके उपर key constraint यानि foreign key का जो concept है वो अपलाए करेंगे उसके बाद manager ID है manager ID भी आपके manager वाले टेबल के अंदर ever primary key यूज़ हो रहा है लेकिन यहां पर हमने उसको ever foreign key यूज़ करना है क्योंकि हमारी assignment की जो requirement है वो हमें यहां पर बताई गई है कि आपने जो है यहां पर हमें बताया गया कि आपने जहां पर जरूरी हो आपने primary key और foreign key जो है वो apply करनी है यहां पर हमें बताया गया था हमारी किस requirement के अंदर था यहां पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ यह रहा दूसरी उसके अंदर requirement के अंदर यहां पे देखें आपको दिया गया है यहां पे आपको ज़रूरत हो प्राइमरी की और फॉरं की की और फॉरं की की वो भी आपने apply करनी है तो यह हमारी requirement है उसके बाद हम लोग वापफ अपने fql पे आते हैं और यहां पे देखें manager id आगया है manager id का भी हमने वार 4 लिखा था और 100 जो है उसको value assign की थी उसके बाद अगला जो है हमारे पाफ था failman id तो failman id भी जो है हमने लिखा और failman id लिखने की उसके बाद फिर हम लोग जह है उसकी भी हमने data type जो है वार 4 ही रखी थी वार 4 और उसके भी हमने 100 values उसको assign की थी उसके बाद फिर हम आगे इसके उपर foreign key का concept apply करते हैं उसके लिए हम लिखते हैं f o r e i g n foreign key foreign key लिखने के बाद हम किस चीज़ को foreign key बनाना चाहरे हैं customer id को तो हमने customer id लिखा कि हमारी ये जो customer id इसके अंदर हम use कर रहे हैं वो foreign key होगी और फिर हम डालते हैं उस table का नाम जिस से हमने उसको लिया है तो हम उसके बाद लिखते हैं reference references और उसके बाद हम उस table का नाम लिखते हैं जहां से हमने वो value लिया है तो हमारे पास उपर जो है table जो है वो customer का है customer को copy किया ताकि spelling mistake ना हो इसलिए मैं जीवे copy कर रहा हूँ तो हमने customer लिखा और customer के बाद उस table का जो attribute आप copy कर रहे हैं वो लिखना है तो वो भी हमारे पास CID है यहां पर मैंने attribute चेंज नहीं किये ताकि हमारी गलती ना हो CID को bracket के अंदर लिखने के बाद फिर मैंने कॉमा लगा दिया तो इससे क्या होगा कि हमारी जो customer ID है वो हमारी foreign key बन जाएगी अब आगे हमने फिर दो और foreign keys बनानी है तो उसके लिए मैं उपर वाली line कॉपी करके नीचे paste कर देता हूँ ताकि हमारी वो ही foreign key बन जाएगी तो हमारे दूसरी जो है वो manager ID था हमने manager ID लिखा तीसरी जो है हमारी sale man ID है वो हमने sale man ID लिखा आगे भी आप sale man ID कर दें यहाँ पर अगली दूसरी रोग के अंदर आप manager ID कर दें अब देखें जो manager ID है वो हमारे references manager वाले table से आया है तो हम manager वाले table का table name कॉपी करते हैं और यहाँ पर आके manager डाल लेते हैं और नीचे वाली जो है select static from sale man लिखा हुआ है तो यहाँ पर भी हमने order करना है तो order table का हमने जो है norm copy किया और यहाँ पर आके paste कर दिया यहाँ पर paste करने के बाद आपने इस पूरी query को जो है वो select करना है select करने के बाद execute करना है तो यहाँ पर देखें आपके पास नीचे वो table की फूरत में आ गया उसके column भी नज़र आ रहे है order id, order status, order date, customer id, manager id और sale man id यह हमारे उसके attribute है लेकिन इसके अंदर हमारे तीन attribute तो जो है इसी table से related है उसमें एक हमारा primary key है जिसको हम order id गह रहे हैं लेकिन अगले जो तीन attribute है जिसमें हमारा customer id है manager id है और sale man id है यह हम as a foreign key use कर रहे हैं और आप जब भी एक नया table create करें आपने उसका screenshot रहूर लेना है मैंने पहले भी नहीं लिए हैं तो यहां पे जहां मैं एक screenshot ले रहा हूँ और आपने उसको वही word वाली file जो आपने पहले से बनाई हूई है उसके अंदर आके आपने paste करना है और यही file जो है फिर हम end के उपर अपने lms के उपर upload करेंगे तो यहां पे मैंने वो image भी paste कर दिया तो आगे चलते हैं जी आगे देखते हैं कि अगला table अगला table जो है हमारा बिल का है तो हम उपर से एक table को कौपी कर लेते हैं यहां ञे टेबल कौपी किया और निचे paste किया यहां पे orderometry the sale man की बज़ए मैं यहां पे लिख रहता हूँ कि यह table जो है हमारा बिल का होगा और यहाँ पे bill id सबसे पहले लिखा जाएगा वारचार 100 primary की यहाँ पे primary की जो है वो भी bill id आ जाएगा उसके बाद हमारे पास है जी order id तो हम यहाँ पे भी वही आपके फॉरण की constraint apply हो रही है तो order जो id है वो हम order id लिखेंगे उसके बाद वारचार लिखेंगे क्योंके हमने उसकी data type order table के अंदर id की वारचार ही रखी है और उसके बाद उसकी value of 100 आ जाएगी और वहाँ पे हमने आगे जो है वो primary key constraint जो है वो apply की थी लेकिन यहाँ पे हम foreign key apply इसको foreign key यूज़ करना है तो foreign key लिखेंगे उसके बाद हम उस attribute को लिखेंगे हम order id ले रहे हैं as a foreign key इसलिए हमने इसको bracket के अंदर लिखा और उसके बाद फिर हम जो है पी कॉपि कर रहे हैं वो लिखेंगे तो हम order वाले टेबल असको कॉपी कर रहे हैं तो हमने यहां पे पे जो है पिर आप other वाले टेबल से जिख column को या जिख attribute को कॉपी कर रहे हैं वो लिखेंगे और bracket क्लोज करके कॉमा लगाएंगे तो ये हमारी एवा फॉरन की आ जाएगी order id उफ के बाद है जी आपके पाद bill के अंदर amount और date हम जो है यहाँ पे लिखेंगे जी amount t-m-o-u-n-t amount वार चार 100 और उफ के बाद हम जो है date लिखते हैं हमने date लिखा और इसकी जो data type है वो भी हम date और उसके साथ लिखेंगे date time क्योंकि date time हमारे पाफ data type जो है वो available है और हम जो है उसको use कर सकते हैं और उससे हम date insight करते हैं अपने database के अंदर अब यह हमारा bill वाला table है तो यहाँ पे select steric from के बाद हम bill लिखेंगे विर्थ data type determine यहाँ पे order id variable 100 primary की आ गया bill id order id वारचार 100 foreign key order id reference order amount आपकी वारचार आ गई हम इसको दुबारा इसको select करते हैं और अकेले table को execute करते हैं अभी भी error आ रहा है create table bill bill id वारचार उसके बाद आपके पाँ 100 primary की bill id order id order id वारचार 100 उसके बाद आपका यहाँ पे तो फारा ठीक है foreign key references order order id यहाँ तक भी हमारा ठीक है amount वारचार 100 हाँ यह date time के बाद जो है आपकी जो है वो values नहीं आती अब हमारी क्योड ठीक है इसको हमने select किया execute किया तो यह देखें बिल्कुल successfully execute हो गई हम इसका output चेक करने के लिए select वाली क्योड अकेली execute करते हैं तो यहाँ पे देखें bill id उसके बाद order id उसके बाद amount और date आ गए हमने इसको फिर जो है print screen लेना है और उस word वाली फाइल के नदर जाके इसको paste करना है उसके बाद आगे अगला table देखना है अगला table जो है last है I think हमारे पाफ वो bottle का है मैं इसी table को जो है copy कर लेता हूँ और नेचे paste करके और यहाँ पे bottle लेखता हूँ B O T T L E bottle उसके बाद हमारे पाफ bottle id है bottle id जो है वो मैं डाल देता हूँ जी हमारे पाफ B ID है तो मैं यहाँ पे B T मतलब bottle id बन जाएगा तो वारचार 100 आ गया primary की B T ID 100 आ गया उसके बाद हमारे पाफ जो है वो इसकी expiry date है और manufacturing date है या first date है तो हम वो dates डाल देते हैं सबसे पहले हम जो है यहाँ पे इसकी F date F date मैंने डाली और date and time की हमारे पाफ data type available है और उसके बाद E date मतलब expiry date उपर manufacturing date आ गई E date date time यह हमारे पाफ जो है उसकी expiry date आ गई उसके बाद capacity लिखा हुआ F E A P A C I T Y capacity वारचार के उसकी capacity कितनी होगी bottle की तो वो मैंने 100 डाल दिया उसके बाद हमारे पास जो है वो कहता है order ID के आपने eva foreign key लेना है तो order ID वो हमारे पास foreign key eva पहले use हुई हुई है तो order ID वार 400 foreign key order ID reference order वाले table से हमने लिया है इसको और order ID वाला column दिया है यह हमारे पास query बन गई है हम जो है इस bottle को select static from bottle कर देते हैं और इस query को select करके execute करते हैं तो यहां पर देखें bottle ID आ गया आपकी manufacturing data आ गई expiry data आ गई आपके पास capacity आ गई order ID वा foreign की आ गया आपने इसका भी screenshot लेना है screenshot लेने के बाद आपने उसको अपनी word वाली file के अंदर paste करना है तो यहां पर हमने paste कर दिया अब दोस्तों जब आपके पास ये सारे table create हो जाएंगे जो आपको assignment में दिये हुए हैं ये वाले आपकी इस से जो है वो first जो आपकी requirement है वो almost complete हो जाएगी उसके बाद आ जाती है second requirement second requirement में भी हमने जो है primary key constraint और foreign key constraint जो है वो जहां पर applicable थे वो apply कर दिये हैं उसके बाद जो third requirement है इस assignment की उसकी तरफ बढ़ते हैं उसमें दिया हुए after creation of all table you are required to add following record into order table customer table, bill table by writing the appropriate SQL queries कि आपको ये data दिया गया है और ये data जो है आपने अपनी उन जो table आपने create किया है उनके अंदर insert करना है तो हम जो है ये data insert करते हैं और उसके लिए जो हम लोग आगे qd लिखते हैं qd लिखने के लिए यहां पर देखें मैं लिखता हूँ जी insert कि हम लोग जो है data insert करें into into के बाद आपने उस table का नाम डालना है जिस table के अंदर आप data insert कर रहे हैं तो हम ने जो है पहले customer का table बनाया है तो इसलिए मैं यहां पर customer का table के अंदर ही data insert करूँगा हमने लिखा insert into customer का टेबल का नाम आगया और उसके बाद हमने लिखना है वी एल यू ए एफ वैल्यूव और वैल्यूव आपने लिखनी है ब्रैकिट के अंदर और उसके बाद आपने लगाना है कॉमो तो हम यहां पे जो है वो वैल्यूव लिखते हैं उसके बाद जो है हमने यहां पे कॉमा लगा दे और अब वैल्यूव जो है अंदर आपकी देखें आप सबसे पहले देखें टेबल के अट्रिब्यूट कितने हैं अब यहां पे देखें एक, दो, तीन, चार, पांच है तो मैं यहां पे जो है वो इन्मेटिज जो हमारे कॉमा आप है जिनके अंदर डेटा लिखना जाता है वो मैं पहले फे ही लगा लेता हूँ 5, 1, यह मरपा 2, यह मरपा 3, यह मरपा 4, यह मरपा 5, यह मरपा 5 आ गए तो मैं टेबल से ही जाके वो data copy कर लेता हूँ, यहां पे customer 123 है, तो हम पहले इसी row को एक बार, तीन बार copy कर लेते हैं, ताके हमारे बार बार हमें insertion के अंदर मसला ना हो, हमने customer 01 को copy किया, यहां पे देखें सबसे पहले customer का ID आ जाएगा, customer 1, यहां पे हमने customer 2 डाल दिया, फि क्या वो मैं copy कर लेता हु, customer 01 दिया हूँ, two दिया होए, three दिया हूँ, यहां पे मैं customer 01, यहां पे आपका customer 2 लिखा, और यहां पे आपका customer three लिखा, उसके बाद, आप लोग जो है अगला data देखें, अगला जो है हमें address दिया हूए, तो यहां पे मैंने इस address को copy किया, और य contact number contact number सब में same दिया हुआ है तो हम भी यहां पे same ही डाल देते हैं हर रो के अंदर उसके बाद last जो column हमें दिया गया है वो दिया गया है customer email customer email जहा है उसके पास 123 लिखा हुआ है तो वो हम change कर लेते हैं हम जो है यहां पे आके first में paste किया फिर हमने second में paste किया और यहां पे हमने change करना है two करना है customer two at the rate of domain.com और फिर customer three at the rate of domain.com अब आपने इन तीनों QDs को जो है वो select करना है select करने के बाद execute करना है तो यहां पे near अच्छा कि आपका यहां पे जो end के उपर कॉमा है वो नहीं आएगा तो हम वो खतम कर देते हैं अब हमने दुबारा इसको select किया दुबारा select करने के बाद जो है हम इसको execute करते हैं तो अब यहां पे देखें आपके पास message आ गया है three rows affected का one row affected फिर second फिर third मतलब यह है कि हमारा data जो है हमारे customer वाले table के अंदर insert हो चुका है हम इस चीज़ को check भी कर सकते हैं हमने जो उपर select from customer की command एक यूज़ की थी क्यूरी वही क्यूरी जो है मैं दुबारा copy करके यहां पे ले आता हूँ यहां पे रखें और इसको execute करते हैं execute करके यहां पे देखें यह नीचे आपको data नजर आ रहा है तो हम जो है इसका भी print screen बना लेते हैं और इसको भी अपनी assignment वाली file के अंदर paste कर लेते हैं यह हमारे पास data insert हो गया अब हमने अपने दूसरे table के अंदर अपना data insert करना है customer के बाद manager का अब manager का data insert करने के लिए इसके तीन आपके पाफ column है मैं जल्दी जल्दी data इसके अंदर insert करके आपको दिखा देता हूँ यहां पे वही आप जो है insert वाली query यूज़ करेंगे उसके बाद into लिखेंगे manager हमने manager और values के अंदर आपने ब्रेकेट के अंदर तीन आपने values लेनी है तो मैं inverted कुमार पहले ही लगा लेता हूँ और ताक्के हमें values एंटर करते हुए असानी रहे उसके बाद मैं इसको तीन बार copy कर लेता हूँ ताक्के हम values असानी से इंटर कर सकें उसके बाद हमने डालने हैं इसके अंदर manager का ID, manager का नाम और manager का address तो हम जो है manager ID जो है mg001 और फिर उसका नाम डालना है और फिर उसका address डालना है तो हम यहां पे देखें manager वाले table के अंदर हमारे पास जो है ऐसे ही है manager का ID, manager का name और manager का address मेनेजर का ID जो हम डाल देते हैं MG 001 मेनेजर का नाम जो है मैं लिख देता हूँ मुफिन रवा और उसका address मैं लिख दिया उसके बाद MG 002 है तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ MG 002 आगया मुफिन के बाद मैं लिख देता हूँ जी एहमर रवा और उसका address मैं लिख देता हूँ M-U-L-T-A-N-M-U-L-T-A-N उसके बाद मैं लिख देता हूँ MG 002 की बजाए MG 003 क्योंके हमारा ID जो है नेक्स्ट 3 है G-H-U-L-A-M-G-U-L-A-M A-F-G-H-A-R-F-G-A-R और इसका address मैं लिख देता हूँ जी लहौर मैंने short करके लिख दिया है तो आप यहां पे अपना पूरा address भी एंटर कर सकते हैं इसके बाद मैंने इस सारी इसके साथ लगाता हूँ select की query ताके हम जो है वो साथ ही हमें नीचे data भी नवर आ जाए और select specific from manager तो manager को select करना है इस सारी को हम select करते हैं select करने के बाद मैं इसको करता हूँ execute execute के button पर click किया तो यहां पे देखें हमारे manager वाले table का data record नजर आ रहा है तो उसके बाद मैं इसका screenshot नहीं ले रहा तो आपने इसका screenshot लाजमी लेना है मैं अगले table के उपर जा रहा हूँ जिसके अंदर हमने values insert करनी है वो है failman अब यहां पे मैं वही उपर वाली command जो है insert into और यहां पे managers की बज़ाए जो उपर हमारा manager failman वाला table है उसका नाम मैं copy करके लिए आता हूँ failman उसके अंदर भी failman id name और mobile number है तो हम यहां पे आके failman का id, name और mobile number हम तीन ही इसके attribute है तो मैं तीन बार यह inverted का मज़ लगा लेता हूँ और उसके साथ हमारा यह come complete हो जाता है three times जो है मैं इसको paste कर लेता हूँ तक के हम तीन record जो है इसके अंदर enter कर सके इसके बार failman id जो है वो sm001 है तो मैं यहां पे जो है fm001 अब failman का name है failman की name के अंदर हम लिख देते हैं जी वाजिद और यहां पे उसका जो mobile number है वो 0300 डाल देता हूँ अकेला उसके बाद हमरे पर failman id जो है वो हमरे पर 2 आ जाएगा यहां पर मैंने copy किया, यहां पर paste किया उसके बाद वाजिद के बाद मैं फिर लिख देता हूँ जी रजा और यहां पे उसका जो mobile number है वो 0302 डाल दिया उसके बाद मैं failman id जो है वो 3 डाल दिया, उसके बाद डाल दिया है जी अली, उसका नाम आ गया और उसके बाद जो उसका mobile number है वो है 0307 डाल दिया इस को Select Staric from Failman करता हूँ ताकि हमें इसके रिवर्ज भी नज़र आ सके हैं मैंने यहां पर Select Staric from Failman किया उसके बाद जो है इसको मैं Execute करता हूँ इस पूरी QD को मैंने Select किया, Execute पर क्लिक किया तो यहां पर देखें हमारे पाफ Failman ID वो आ गए, Failman Name आ गया और Failman Mobile Number जो हमने Inferite किया, आपने इसका भी Image बना लेना है उसके बाद जो अगला है वो है हमारे पाफ Order का Table अब Order के Table के अंदर हमने Data Inferite करना है उसका Data जो है वो हमें दिया गया है, कि Order ID हम वो ही, कि हम जो है, यहां पर Inferite Into Order, हम जो है वो Table का नाम लिख लेते हैं, O-R-D-E-R-F Order, उसके बाद Value आनी है, Value हम देख लेते हैं कितनी आनी है, Value जो है हमारे पाफ 1, 2, 3, 4, 5, 6 कॉलम आने हैं, तो हम जो है, 6 बार इसके Inverted कामाब, मैं पहले से ही लगा लेता हूं तक कि हमें कोई परिशानी ना हो, 3, 4, 5, 6 इसके बाद हम लोग इसी row को कर लेते हैं, Copy इस पुरी row को और 3 बार जो है वो नीचे पेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि हमारे पाफ रेकॉर्ड जो है, वो 3 है इसके बाद हमें जो है, पहले नमबर पे दिया गया है जी, Order ID Order ID हम लिख लेते हैं Order ID 1 है, फिर Order ID, हमारे पाफ 2 है, फिर Order ID जो है वो मारे पाफ 3 है उसके बाद अगला जो हमें रेकॉर्ड दिया गया है वो है Order Status यहां पे Completed है और Pending है कि हमारे First जो 2 है उनके साथ Completed लिखा हुआ है और जो Third One है उसके साथ P, E, N, D, I, N, G Pending लिखा हुआ है उसके बाद अगला जो है फर्दर हमारे पास वो Delivery Date है हमारे पाफ First और फिर 5 और फिर Null दिया हुआ तो यहां पे हमारे पास जो है मेरी जो Setting की हुई है वो फिर पहले Year आता है फिर आमके पास Month आता है और फिर Date आती है तो मैंने यहां पे वो ही Date लिख लिख लिए है 2020 और फिर Month और फिर Date हमारी 5 थी और अगली जो Value थी वो Null थी उसका हमने ब्लैंक छोड़ दिया उसके बाद जो है हमारे पास Manager का ID आ गया MG 001 MG 002 तो यहां पे मैंने MG 001 लिखा फिर MG 003 आएगा और Second Value रोख के अंदर MG 002 आएगा इसके बाद हमारे पास अगला जो है वो Customer ID है तो Customer ID 001 यहां पे Customer ID 001 यहां पे Customer ID 002 उसके बाद हमारे पास Manager ID 003 आ गया उसके बाद जो आखरी कॉलम है उसके अंदर हमें देखें दिया हुआ जी Failman ID Failman ID 001 तो वो हमारा Failman ID 001 Failman ID 002 और Failman ID 003 तो यह हमारा डेटा हो गया जो हमने आडर वाले टेबल के अंदर इंसाइट करना है इसको मैं Select करता हूँ Select करने के बाद इसको Execute करते हैं जी Execute पे क्लिक किया जो है Three rows Effected का Message आ गया उसके बाद हम लगाते हैं Select Steric from उस Table का नाम यहां पे देखें मैंने इसको Execute किया तो हमारे पास जो है वो Record आ गया Order ID, Order Status Order Date आ गयी और अगली जो है हमारी Null थी हमने कोई Value एंटर नहीं की थी उसके बाद Customer ID, Manager ID और Failman ID भी आ गया इसके बाद Next जो है वो हमारे पास Table है Bill Table अब Bill Table के अंदर भी हमने जो है वो Record जो है वो Enter करना है अब Bill Table के अंदर Record करने के लिए हम वो ही Inferit वाली उपर फे अपनी जो है वो क्यूरी कॉपी कर लेते हैं मैं यह यहां पे Inferit into वाली कॉपी कर ली और यहां पे आके मैंने इसको Paste कर दिया और उसके बाद फिर Bracket के अंदर जो है हम वो Value डालेंगे और वो Values देख लेते हैं हमारे पाफ कितनी है Values जो है हमारे पाफ एक, दो, तीन, चार कॉलम है तो हम यहां से चार कॉलम के लिए चार Inverted को हम आव लगा लेंगे पहले ही और यह हमारा Complete हो गया और हमने Values Inferit करनी है कौन से Table के अंदर Bill वाले टेबल के अंदर तो हम जो है Bill वाला टेबल उसका Name Bottle यह रहा Bill इस Name को कॉपी किया और यहां पे आके Insert Into Bill और Values के अंदर हमने वो Values एंटर करनी है जो हमें यहां पे यह गई है कि Bill ID सबसे पहले मैं इसकी तीन रोज बना लेता हूं क्योंकि हमने थ्री रेकॉर्ड जो है वो एंटर करने है तो यहां पे हमारे पाफ Bill ID आ गया 001 Bill ID 2 आ गया 002 Bill ID 3 आ गया 003 उसके बाद हमारे पाफ जो है Next हमारे पाफ Order ID है OD 001 तो हम जो है OD 001 OD 002 आ गया OD 003 आ गया इसके बाद हमारे पाफ जो है अगला कॉलम वो है जी हमारा Date का तो Date हमने उपर भी Inferred की हुई है तो यहां ही पे मैं Date कॉपी कर लेता हूं और नीचे भी डाल देता हूं और Last वाली जो है वो हमारी 9 थी तो यहां पे मैं 5 और यहां पे 9 Inferred कर देता हूं क्यूंकि यहां पे Last वाली हमारी 9 है Amount है जी 500 की 550 की और फिर 500 की तो यहां पे मैं फिर 500 550 और फिर 500 इस सब को Enter करने के बाद इसको किए Select Execute तो यह हमारे पा Converient Fail When Converting Date Time From Character to Featring तो यहां पे हमारा Bill वाले टेबल के अंदर सब से पहले देखें क्या है हमारे पास Order ID है कि पहले हमारा Bill ID है फिर Order ID है फिर Amount और फिर Date है हमारे पास सब से पहले जो है Bill ID Bill Order ID फिर Date Bill वाले टेबल के अंदर फिर Amount और फिर Date है कि amount पहले है और date बाद में है तो इस से भी बड़ा फर्क पड़ता है आप इस चीज़ का भी ख्याल रखिएगा कि यहां पर सबसे पहले amount है और फिर आपकी date है तो मैं यहां पर दुबारा नए सीरे से जो है वो record set कर रहा हूं हमने यहां पर सबसे पहले amount और फिर date डालनी है और इदर जो last में हमें दिल गई है इसको हम कर देते हैं जी खतम अब इसको select किया execute पे click किया तो इस से हमारा देखें three rows effected का message आ गया अब हम select static from bill करते हैं ताके हम record कर देख सकें जो हमने enter किया है इसको select करने के बाद आप execute करें तो देखें हमारा जो नीचे है वो record आ गया है अब आपने इसका भी screenshot लेना है तो इस तरीके से दोस्तो हमारी यह जो third requirement है इस assignment की वो भी पूरी हो जाती है अब fourth requirement है write a query that retrieve all record from order table where order status is pending के आपका जो order status जहां पे pending है वो आपको दिखाए तो हम उसके लिए भी query लिखते हैं select select from order order और उसके बाद where order status order status हवाला जो हमारा column है वो हमने देखना है तो order order status किदर है यह हमारा order वाला table आ गया और इसमें order status order status हमने column का नाम भी वही रखना है वरना वो record retrieve नहीं करेगा order status is equal to pending जो हमने लिखा था वो हम यहां पर लिखेंगे और order status order status लिखने के बाद हम लोग करते हैं जी इसको pending pending यह लिखने के बाद आपने इस क्यूरी को select करना है इस क्यूरी को select करने के बाद आपने करना है execute तो इसके नतीजे में देखें हमारा जो pending वाला order है वो हमारे पास आ गया तो इसका भी आपने एक screen shot लेना है इस से हमारी जो है वो यह fourth requirement जो है अब हमारे पास आ जाती है जी आखरी requirement वो है finally retrieve the customer complete order in inner join table such as order ID as order ID order status status order के table से customer और बिल अब यहां पे देखें हमारे पाद तीन table है एक customer का है एक order का है और एक हमारे पास बिल का है और यहां पे हमने inner join लगाना है और यह query जो है बहुत मुश्किल से मैंने बनाई क्योंकर इस पर मेरा बहुत ज्यादा time consume हुआ इसको बनाने में तो हम जो है वो ही सबसे पहले यहां पे वो ही query बनाने के लिए select steric, steric की बजाए जो है हमने कुछ column select करने है order table फे वो order table में देखें हमें दिया गया है order id, status और deed यह तीन जो है हमने order वाले table से लेने हैं तो हम यहां पे steric की बजाए जब आप steric लगाते हो तो वो सारे column आपको retrieve करता है तो हम जो है फिरफ वो ही columns का लिखेंगे जो हमने वहां से लेने हैं तो यहां पे मैं steric की बजाए लिखता हूँ पहले order उस table का नाम और फिर उसका attribute जो हमें चाहिए OID जो है वो का attribute है एक वो हमें चाहिए कि order वाले table से आप select करो order ID को और फिर आप order वाले table से select करो आप order status को order status आगया उसके बाद आप select करो order वाले table से order date हम यहां पर order लिखेंगे order date उपर एक बार मैं चलके order वाले table के अंदर उसके देख लेता हूँ कि यही नाम है यहां पर देके बिल का आगया order ID, order status और order date बिलकुल सेहम ऐसे ही लिखे हुआ है तो यह status को मैंने copy कर लिया कि जलत तो नहीं लिखा गया यह हमारा हो गया जी select steric from order table अब जो है हमने दूसरा जो record set करना है select करना है वो करना है customer वाले table से तो customer वाले table का जो है हम सबसे पहले नाम लिखेंगे customer dot आपने यहां पे customer का name select करना है तो customer का name का जो है वो हम वहाँ से उपर से यह customer name है तो यहां पे आने के बाद dot customer name के customer वाले table से जो है आप customer name select करोगे उसके बाद हमें एक कौमा लगा देते हैं यहां पे देखें सबसे पहले जो है आपने लिखना है उस table का नाम और फिर उसके attribute का नाम जिसको आप select करना चाहरे है पहले मैंने order लिखा पिर order id लिखा जिसको मैंने select करना पिर order status पिर order वाला dot order date फिर customer table आ गया customer table से जो है मैंने जो है customer name लेना है अगला जो है हमारा यहां पे हमें दिखाया गया है वो है bill का वहां से bill की आपने amount लेनी है तो हम जो है bill का table लिखेंगे यहां पे मैंने bill लिखा हुआ है और इसके फार dot लगा के और फिर आगे आपने उसकी amount लिखनी है तो हम चल कर देख लेते हैं यहां पे amount जो है मैंने वैसे ही लिखी हुई है तो यहां पे dot के बाद amount आ गया तो यह हमारे वो सारे attributes हैं जो हमने select करने हैं अपने मुख्तलिफ table से उसके बाद जब आपके यह select हो जाएंगे तो आपने क्या कर करना है हमने उसके बाद लगाना है जी from from लगाने के बाद आपने उसे बताना है कि जी inner join करो inner join करने के लिए आपको सबसे पहले लिखना पड़ेगा उस table का नाम जिसके साथ आप join करना चाहते हैं तो हम यहां पे जो है सबसे पहले bill वाले table का join करना चाहते हैं तो यहां प पर लिखना है inner join कि आपका जो है वो inner join करेगा किस के साथ करेगा सबसे पहले हम जो है उस table का नाम लिखेंगे उस table का नाम जो है वो हमारे पास order है कि आपका जो bill वाला है वो आपका inner join करे orders के साथ और orders के order id के साथ dot हमने लगाया order id और दूसरा हमारा attribute वो है order id को हमने लगाया जी equals और फिर orders हमने सबसे पहले bill लिखा bill लिखने के बाद inner join लिखा inner join लिखने के बाद order लिखने के बाद हमने लगाना है on on लगाने के बाद bill id आपका bill id आगया जी bill id का आपने order id के पार जोइन लगाना है तो order id आगया फिर हमने equals लगाया equals लगाने के बाद आपने फिर order लिखना है order लिखने के बाद फिर आपने dot लगा के order id order id हमने लिखा और उसके बाद फिर आपने एक inner join अप्लाए करना है inner join और फिर इसके अंदर आपने डालना है customer को यहां पर हमारा customer आ गया क्योंकि हमारा सबसे पहले जो है bill को हमने join किया फिर अब हम customer को का रहे हैं तो customer के साथ फिर on लिखा और on लिखने के बाद फिर आपने डालना है order c id और फिर equals customer id order order के बाद आपने डालना है dot customer id equal फिर आपने customer का टेबल का रेफरेंस डालना है यह customer आ गया और यहां पर dot c id मतलब आपका customer id आ जाएगा और उसके बाद last में जो है वो हम यहां पर where order status is equal to where order status is equal to हमने डालना है complete completed क्योंकि हमने यहां पर completed inside किया हूँ इस पूरी क्यूरी को आपने select करना है execute के बटन पर क्लिक करना है यहां पर invalid column fame fee i हमने कहीं पर fee i use किया है अकेला यहां पर fee i हमने कहां पर use किया यह रहा fee i की बजाए fee id भी लिखना है customer id इसको दुबारा select किया execute किया तो उसके completed order date आ गई name आ गया और amount आ गई और यही हमें जो है हमारी assignment के अंदर दिखाया गया order id status name date और bill amount तो इस तरीके से जो है हमारी यह सारी इस का भी आपने image लेकर अपनी उस word वाली file के अंदर paste कर लेना है तो यह थी हमारी assignment fee i403 की database management की मुझे उमीद है आप लोगों को समझ आ गई हो कि आप अपना जल्दी से SQL Server 2005 install कीजिए और अगर आपको server install नहीं हो रहा तो आप लोग windows 732 bits install कीजिए और उसके उपर SQL Server 2005 install कीजिए और आपको अगर समय नहीं आ रहा कि यह install कैसे होगा तो मेरी एक video how to install SQL Server 2005 की भी IUE है आप उस video को देखें तो आप जो है वो इंशालला SQL Server 2005 install कर लेंगे उसके बाद जब install हो जए तो आप अपनी यह id से database create कीजिए table create कीजिए और उसके कर सकते हैं आखिर में पर फिर आप दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि आप YouTube.com teachers online for you पर जाइए वहां पर मेरे CS 101, MGT 101, CS 201, MGT 201, HTML, Java से क्रिप्ट, Office related और बहुत सारे lectures वहां पर available हैं आप उन से भी फाइदा उठाएं और अपने दोस्तों को भी send करें दोस्तों मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ ये जीटीबी solution के साथ उस वकर तक के लिए मुफिन भाई को इचाफ़त दीजिए थैंक्यू बेरी मच्छ दोस्तों अलाहाफिज